नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Suresh Yadav, farmerthejournalist Krishi Jagran से। आज हम ऐसे युवा साथी के पास आए हैं जिन्होंने लेसवे का पौधे लगा रखे हैं बहुत सारे अपने बाड़ के चारों तरफ, और साथ में इन्होंने लेसवे की नर्सरी ही ओपन कर दी और बहुत ही सस्ते में उपलब्ध करवाते हैं। चाहे कोई किसान हो या नर्सरी वाला हो, इनसे अगर कोई ख़रीदता है तो ये लेसवे के पौधे बहुत ही सस्ती रेट में उपलब्ध करवाते हैं। हम आए हैं श्री गणेश नर्सरी के ऊपर। आओ जानने का प्रयास करते हैं कि इसमें कौन कौन सी समस्या आती है और इनकी जो वेराइटी है वो बारहमासी लेस, लेसवा या lasoda बोलते हैं जिसको, वो है। और इनके जितने भी पौधे लगे हुए हैं उन सब पर अभी फ्रूटिंग स्टार्ट है और इन्होंने कुछ पौधे तैयार भी कर रखे हैं। अपना परिचय दीजिए।
नमस्कार सर, मेरा नाम गणेश कुमावत, मैं जोबनेर के पास आसलपुर गांव में रहता हूं। और ये मैंने लेसवे के पौधे लगा रखे हैं, जो साठ पौधे लगा रखे हैं। इनमें बारह महीने ही ये फ्रूट आते रहते हैं, काफ़ी बड़े साइज में फ्रूट आते हैं। और ये पौधे जो लगाते हैं इनमें छः महीने में फ्रूटिंग आना स्टार्ट हो जाती है। जो अभी ये पौधे हैं इनमें जो सीजन आएगा इनमें आना स्टार्ट हो जाएगा।
मतलब जो आप इन्हीं पौधों से ग्राफ्टिंग पौधे तैयार करते हो,
हाँ, ये मात्र पौधों से ही पौधे तैयार करके हम सेल करते हैं, होलसेल में तैयार करते हैं इसको।
जो ये वेराइटी है वो बारहमासी है,
बारहमासी है।
तो बारह महीने में अगर वो किसान लगाता है तो उसको फल प्राप्त हो जाएगा।
हाँ, होता रहता है। इसे चार चार फसल के आसपास आता है, इसमें दो चार आता ही रहता है। इसमें पिछले वाले पकते रहते हैं, आगे वाले आते रहते हैं।
अच्छा अच्छा सर, जैसे कि कोई लेसवा लगाता है तो उसमें मेन समस्या कोई आ, होती है क्या?
मेन समस्या तो इसमें तो कुछ खास नहीं है वैसे। इसमें वो गूंद वगैरह आता है तो उसको बोर्डेक पेस्ट से अपन अपन कंट्रोल कर सकते हैं।
मतलब जो इसकी स्टेम होता है वहीं से इसका जो गोंद निकलता है
हाँ, वही आता है और बाकी इसमें कुछ समस्या नहीं आती। और आराम से कम पानी में, बहुत ही कम पानी में ये लग सकता है।
होता है, उसमें कोई समस्या?
उसमें कोई समस्या नहीं होती। उसको हरा ही बेचा जाता है, अचार के लिए काम में लेते हैं, और उसको ही चटनी बना बनाता है उसके लिए काम में लेते हैं।
जैसे कि इसको कोई जानवर जो पक्षी है वो?
नहीं, जानवर पक्षी कोई नुकसान नहीं करता इसको बिल्कुल, क्योंकि इसमें गोंद रहता है ना, इसकी वजह से इसको कोई नहीं खाता।
अच्छा अच्छा, तो जो आपने ये नर्सरी मेरे को <laughs> देखने से ऐसा लगा कि आपने कंप्लीट ही बहुत सारे पौधे लगा रखे हैं, तो आप इन्हें किस रेट में सेल करते हो सर?
देखो, इनकी अलग अलग रेटें हैं, जो जैसे साइज के हिसाब से इनकी रेटें हैं।
फिर भी
ये पैंतालीस रुपये से लेके साठ रुपये तक पौधे हैं लेसवे के, होलसेल रेट के हिसाब से है ये तो।
अच्छा, पैंतालीस से लेकर साठ के बीच में, चाहे कोई नर्सरी वाला खरीदे चाहे कोई किसान खरीदे।
किसान खरीदे चाहिए।
अच्छा अच्छा, जैसे सर आपने साठ पौधे लगा रखे हैं अपने खेत के चारों तरफ पे, उनसे आपको कितना क्या प्रोडक्शन हो जाता है?
एक पौधे से लगभग पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये के बीच में प्रोडक्शन आ जाता है इनका,
यानी पंद्रह पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक पर ईयर।
दो हज़ार रुपये तक प्रोडक्शन आ जाता है पर हाँ पर ईयर मान लो।
और एक बार लगाने के बाद में उसमें कुछ भी नहीं करना होता है, बाद में खर्चा ही नहीं है
बाद में खर्चा नहीं है इनमें, कुछ ऐसा भी नहीं है कि कुछ और करना पड़ेगा, पानी दे दो बस, पानी दे दो, खाद दे दो टाइम से, नहीं ऐसा कुछ ही नहीं है।
भाई। भाई इसके ऊपर नेट एट या बिल्कुल फ्री।
हाँ,
भाई एक बार लगा दिया, किसान को ज़्यादा मेहनत करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रहेगी। धन्यवाद सर, आपने अपना कीमती समय दिया। जो भारत के और किसान हैं, आप उन्हें अपना क्या सुझाव देना चाहेंगे?
हम ये सुझाव देना चाहेंगे कि अब बहुत ही कम पानी होने की वजह से किसान लोग खेती से दूर जाना चाह रहे हैं, तो वो ये लेसवे के पौधे लगा के अपना रोजगार चालू कर सकते हैं, ये जो भी साइड इनकम प्राप्त कर सकते
साइड इनकम प्राप्त कर सकते हैं। सर जैसे कि कोई कांटेक्ट करना चाहे, अपना कांटेक्ट नंबर बोल दीजिए एक बार।
हैं। Eight three zero two five zero four zero one two ये मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है।
धन्यवाद सर।